नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूँ आपका। अपनी ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला को जारी रखते हैं। बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में आपको बताने जा रहा हूँ गुरु ग्रह के बारे में। गुरु ग्रह की जो दृष्टि है उसका आपके जीवन पे क्या प्रभाव पड़ता है। गुरु सभी नौ ग्रहों में सबसे शुभ, सबसे सर्वश्रेष्ठ, उनकी दृष्टि का क्या प्रभाव पड़ेगा। गुरु की दृष्टि जिस भाव पे पड़ती है और जिस ग्रह पे पड़ती है उसे भी बहुत शुभ कर देती है। गुरु जो कि मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, यश, कीर्ति, जस, समाज में मान सम्मान और वैवाहिक जीवन, पुत्र और जिंदगी के अंदर धन, समृद्धि, इन सभी चीजों के कारक माने जाते हैं। तो गुरु का कुंडली में अच्छा होना यह दिखाता है कि वो व्यक्ति अपनी जो लाइफ है बहुत अच्छी निकालता है। मान सम्मान के साथ साथ जातक को कभी धन की भी कमी नहीं रहती। समाज की दृष्टि से, फैमिली की दृष्टि से, संतान की दृष्टि से भी बहुत अच्छा। तो कुंडली के अंदर गुरु का एक अहम भूमिका निभाती है, एक अहम भूमिका रहती है। और हर लगन के अंदर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, यही मैं तमाम जानकारी देने जा रहा हूं। गुरु की दृष्टि का क्या प्रभाव पड़ता है और गुरु कहाँ अत्यंत शुभ मानेंगे और किस लगन के अंदर गुरु कितना अच्छा प्रभाव देंगे, यही मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखिए, सबसे पहले तो आप समझिए, गुरु की तीन दृष्टि होती है। गुरु की तीन दृष्टि होती है। सपोज करो गुरु यहां बैठे हैं, लगन में वो दिग्बली हो गए, एक एग्जाम्पल दे रहा हूं। तो जिस भाव में बैठेंगे यहां दिग्बली हो गई, यहां पे बहुत अच्छा प्रभाव डालेंगे। और यहां से पहली दृष्टि पांचवी पड़ेगी, दूसरी दृष्टि सातवीं पड़ेगी और तीसरी दृष्टि नौवीं पड़ेगी, क्योंकि उनकी तीन दृष्टि होती है, पांचवी, सातवीं, नौवीं। तो क्योंकि लगन में वो शुभ माने जाते हैं, तो जहां बैठे हैं और जहां वो अपनी दृष्टि डाल रहे हैं उनको भी वो शुभ करेंगे। और अगर यहाँ पे कोई ग्रह बैठे हुए हैं तो उनमें भी अपना अच्छा प्रभाव, उन ग्रहों को भी अच्छा प्रभाव देने के लिए, अच्छा प्रभाव देने के लिए उत्तेजित करेंगे। तो इसलिए गुरु बहुत सर्वश्रेष्ठ है। अब दृष्टि के फायदे आप ये देख लीजिए कि गुरु अगर किशोर अवस्था में है, यानी गुरु अगर 12 से 18 के बीच में है, तो यहाँ पे ये अपना अच्छा 100% रिजल्ट देंगे। गुरु मारक भी हो सकते हैं, शुभ ग्रह भी खराब हो सकते हैं, पर इसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं डिटेल से। सबसे पहले समझिए आप, अगर मेष लगन है और मिथुन लगन में भी मान लीजिए, कर्क लगन, सिंह लगन, कन्या लगन और वृश्चिक लगन और धनु लगन और मीन लगन, इन सभी लगनों के अंदर गुरु शुभ माने जाते हैं क्योंकि उनको अच्छे भाव मिले हैं। बहुत से लोग सोच रहे होंगे मिथुन और कन्या लगन तो बुध की है, पर गुरु को भी यहाँ पे दो केंद्र के भाव मिलते हैं, इसलिए अगर गुरु का प्लेसमेंट हुआ तो गुरु इसमें भी अच्छे फल देंगे। अगर ये लगन है तो इसमें गुरु अत्यंत लाभदायक और पूर्ण रूप से कारक माने जाएंगे। वैसे तो गुरु है ही कारक, सभी लगनों के अंदर अगर प्लेसमेंट अच्छा है तो मारक होने के बाद भी अच्छे रिजल्ट देते हैं। पर जो मैंने लगन बताई इनमें ये अपना लाभ देते हैं, सर्वश्रेष्ठ रिजल्ट देते हैं। तो गुरु के राजयोग आपको किस प्रकार प्राप्त होंगे? अगर जो लगन मैंने आपको बताई, जैसे ये वृश्चिक लगन है, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, कोई भी लगन हो वैसे, पर जिसपे मैंने मार्क किया है इसमें अपना सर्वश्रेष्ठ रिजल्ट देते हैं। तो जैसे ये वृश्चिक लगन है, गुरु अगर लगन में बैठे हों, गुरु अगर अपने लगन में बैठे हो तो क्या करेंगे? व्यक्ति को ज्ञानवान बनाएंगे, बुद्धिमान बनाएंगे, शिक्षावान बनाएंगे। अगर व्यक्ति की शिक्षा अच्छी भी ना हो, जरूरी नहीं है कि शिक्षा के माध्यम से वो बुद्धिमान है या फिर उसको समाज में मान सम्मान है, बिना शिक्षा के भी, भी अगर कम भी शिक्षा है तो भी व्यक्ति के अंदर बहुत ज्ञान होता है। इस तरह का व्यक्ति ज्ञानवान होता है, समाज में मान सम्मान भी प्राप्त करने वाला और अपने ज्ञान से अपनी जिंदगी के अंदर तमाम प्राप्त सुख प्राप्त करने वाला। यहाँ से दृष्टि पंचम भाव में मारेंगे तो यहाँ पे तो ये मीन राशि है, तो मीन राशि में भी कोई दिक्कत नहीं, गुरु की खुद की राशि है तो कोई दूसरी भी राशि होगी तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो संतान की दृष्टि से अच्छा, पहले पुत्र का योग, उच्च शिक्षा, अनसर्टेन गेन, आकस्मिक लाभ जातक को मिलते रहेंगे। यहाँ से नवम भाव पे दृष्टि डालेंगे तो भाग्य का पूर्ण रूप से सुख, पूर्ण रूप से सुख, अपनी मेहनत से व्यक्ति भाग्य बनाएगा और भाग्य का जिंदगी भर साथ मिलेगा व्यक्ति को। विद्वान और ईश्वर को और धर्म को मानने वाला, पिता का पूर्ण रूप से सुख व्यक्ति को प्राप्त मिलेगा। तो इसलिए एक तो मेष लगन है, मिथुन लगन है, कर्क लगन है, सिंह लगन है, कन्या लगन है, वृश्चिक लगन है, धनु लगन है, मीन लगन है, ये लगन हो और गुरु केंद्र त्रिकोण में हो, इसका मतलब यह है कि गुरु यहाँ बैठे हों, पहले भाव में हो, गुरु चौथे भाव में हो, गुरु सप्तम भाव में हो, गुरु नवम भाव में हो, दसम भाव में हो, माफ कीजिए, पहले, चौथे, सप्तम और दसम, पंचम और नवम, इन भावों में अगर गुरु बैठे हैं तो निश्चित रूप से जिंदगी के अंदर अगर कारक होके बैठे हैं जो लगन मैंने बनाए, तो गुरु की जो महादशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा जाएगी वो निश्चित रूप से आपको बहुत अच्छा फल देगी। इसके पीछे रीजन ये है, एक तो इन लगन के अंदर वो सर्वश्रेष्ठ माने जाते हैं और दूसरी बात यह है कि केंद्र त्रिकोण में कहीं ना कहीं वो अपने मित्र राशि में होंगे। अब अगर पहले भाव में है तो यहाँ से वो अपना व्यक्ति का लगन उस खुद उसको समझदार बनाएंगे, संतान दृष्टि से और भाग्य की दृष्टि से बहुत बढ़िया। अगर चौथे भाव में होंगे तो जिंदगी के अंदर पैतृक संपत्ति, मकान, वाहन, जिंदगी के अंदर जो सुख होता है वो व्यक्ति भोगेगा। इच्छा पूर्ति, व्यक्ति की जो इच्छा होगी उसमें लाभ मिलेगा व्यक्ति को। बिजनेस की तरक्की में जो बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा और उसमें लाभ मिलेगा। साथ ही साथ भाग्य का पूर्ण रूप से साथ मिलेगा व्यक्ति को। इसी प्रकार कुंडली में अगर यहाँ पे है गुरु, तो पहली बात तो मैं आपको बताऊं, अगर यहाँ पे है नवम भाव में है गुरु और कारक होके बैठे हैं तो पहली दृष्टि भाग्य भाव पे देंगे। तो अगर अब ये भी देखिए कि अगर आप पंचम भाव को भी मानेंगे तो ये भी एक तरह से भाग्य ही है। तो नवम भाव में, पंचम भाव में बैठ के नवम भाव को देख रहे हैं, ये अपना आप में एक राजयोग हो गया। तो व्यक्ति को अनसर्टेन गेन के साथ साथ भाग्य पूर्ण रूप से साथ मिलेगा, जिस चीज में हाथ डालेगा उसमें व्यक्ति को फायदा। फिर यहाँ से लाभ भाव को बढ़ा देंगे, इच्छा पूर्ति बढ़ा देंगे व्यक्ति की, और साथ ही साथ जो है यहाँ पे लगन यानी व्यक्ति को समझदार भी बना देंगे। इसी प्रकार अगर यहाँ पे इसके बाद एग्जाम्पल ले लेते हैं यहाँ का, अगर सप्तम भाव में गुरु है तो व्यक्ति को विवाहिक जीवन की दृष्टि से बहुत अच्छा, विवाह के बाद जातक का भाग्य उदय होगा, ज्ञानवान, और व्यक्ति को विवाह के साथ साथ जो उसकी अगर पति है तो उसकी पत्नी और पत्नी है तो उसकी पति, उसका पूर्ण रूप से साथ मिलेगा और वो भी सम, व्यक्ति को बहुत सुशील और समझदार की दृष्टि से आप समझ सकते हैं। और यहाँ से अगर दृष्टि डालेंगे तो यहाँ पे लाभ भाव में बढ़ा देंगे, व्यक्ति भी खुद समझदार और साथ ही साथ पराक्रम बढ़ा देंगे, पराक्रम के बाद व्यक्ति का भाग्योदय भी होगा। तो अगर व्यक्ति को अगर भाग्य भाव में बैठ लेंगे इससे बढ़िया क्या, तो भाग्य व्यक्ति का जिंदगी भर साथ देगा। भाग्यशाली, ज्ञानवानी, धर्म को मानने वाला, समाज में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा। और यहाँ से जो अगर एक दो तीन चार पाँच व्यक्ति को ज्ञानवान बना देंगे और पूर्ण रूप से मेहनत के बाद व्यक्ति का जो भाग्य उदय करता है होता है ये दिखा देगा जातक, और साथ ही साथ भाग्य का पूर्ण रूप से साथ मिलेगा, पराक्रमी बना देंगे और संतान की दृष्टि से, बुद्धि की दृष्टि से, पढ़ाई की दृष्टि से, आकस्मिक लाभ की दृष्टि से भी बहुत अच्छा। दसम भाव में अगर गुरु बैठ गए तो डेफिनेटली रोजगार की दृष्टि से बहुत अच्छा, जिस चीज में हाथ डालेंगे या जिस रोजगार को चुनेंगे उसमें बहुत अच्छा कर पाएंगे। और समाज में भी व्यक्ति को बहुत अच्छा समझा जाएगा, मान सम्मान पद प्रतिष्ठा पूर्ण रूप से मिलेगी, धनवान होगा व्यक्ति, कुटुंब का पूर्ण रूप से साथ मिलेगा, पैतृक संपत्ति, जिंदगी के अंदर तमाम सुख का आ, सुख देखना पड़ेगा व्यक्ति को, और कभी-कभी परेशानियों के ऊपर भी जातक की विजय होगी। तो इन जगह पे अगर गुरु बैठे हैं तो निश्चित रूप से आप रहिए तो भी व्यक्ति को फायदा होगा, अगर लाभ भाव में बैठे हैं तो भी व्यक्ति को फायदा होगा। यहाँ से भी वो अपनी दृष्टि अच्छी डालेंगे, पूर्ण रूप से व्यक्ति को फायदा मिलेगा। तो गुरु एक ऐसे ग्रह हैं जो जहां बैठते हैं और जहां दृष्टि डालते हैं उसका बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है। जिस चीज के कारक है गुरु, मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, शोहरत, ये तो देते ही देते हैं, बल्कि जिस ग्रह को वो कंट्रोल कर रहे हैं, जिस भाव को वो कंट्रोल कर रहे हैं और जहां दृष्टि डाल रहे हैं और जहां वो बैठे हैं, इससे रिलेटेड भी आपको फायदा होगा। तो एक अकेले गुरु ही आपको बहुत कुछ दे देते हैं, तो इसलिए गुरु को बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। एक चीज और सुन लीजिए, गुरु की अगर बलाबल है गुरु में, अगर गुरु पूर्ण किशोर अवस्था में है, यानी उनकी जो अवस्था है वो 12 से 18 के बीच में है, वो पूर्ण किशोर अवस्था में है, तो वो 100% रिजल्ट देंगे। इसके विपरीत अगर वो कमजोर हैं, 2 4 5 या फिर 8 28 29 30 बाल अवस्था है, मर्त अवस्था में है, तो उनके बल में बहुत कमी मिल जाती है, तो वो कमजोर समझा समझे जाएंगे। ऐसे में उनका बीज मंत्र कर सकते हैं और उनका साथ ही साथ आप रतन पहन सकते हैं पुखराज। ये जो पुखराज है ये आप गुरुवार को धारण करें और ये गोल्ड में पहना जाता है, अपने वजन के हिसाब से देखिए। और 108 बार गुरु के बीज मंत्र करके दूध गंगा जल के निकाल के और गुरु के ओरा में आप इसको धारण कर लें, इससे आपका जो गुरु है और मजबूत हो जाएगा। बीज मंत्र कर सकते हैं, ओम ब्रीम बृहस्पते नमः, इसका 108 जाप रेगुलर बेसिस पे करें, इससे भी आपको फायदा होगा। तो देखिए गुरु के बारे में आपको मैंने बताया कि guru ki drishti और गुरु कितना महत्वपूर्ण होता है। और आप देखिए कि आपकी कुंडली के अंदर गुरु कैसे हैं, अगर अच्छे हैं तो डेफिनेटली आप आ, इनका फायदा उठाने के लिए आ, इनके उपाय करें ताकि ये आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देना शुरू कर दें। बहुत ही दोस्तों सरल तरीके से कम शब्दों में आपको आज गुरु के बारे में बताया। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।